आज के दौर में महिलाओं के शरीर में होने वाले कई तरह के बदलावों के कारण कई स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करना पड़ता है। वोकहार्ट हॉस्पिटल nagpur हमेशा मानव शरीर की विभिन्न समस्याओं और बीमारियों के संबंध में जागरूकता अभियान और गतिविधियां आयोजित करते रहता है। वोकहार्ट हॉस्पिटल nagpur के विशेषज्ञ डॉक्टर स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ रिया हरि मंगतानी ने इस संबंध में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी साझा की है। वोकहार्ट हॉस्पिटल nagpur देखभाल और नवीनता की परंपरा के साथ एक अग्रणी स्वास्थ्य सेवा प्रदाता है, जो इस अस्पताल को मध्य भारत के मरीजों के लिए वरदान बनाती है।
यूजुअली हमारे सोसाइटी में जो महिलाएं होती हैं वो अपने स्वास्थ्य के ओर सबसे कम अवेयर होती हैं और वो अपने स्वास्थ्य को लास्ट प्रेफरेंस या लास्ट प्रायोरिटी देती हैं। यूजुअली ये हमारे सोसाइटी की मान्यता है कि 40 वर्ष आयु के ऊपर जब महिला का एज हो जाता है तो कुछ समस्याएं फिजियोलॉजिकली या नैसर्गिक तरीके से उनको होनी शुरू होती है। इन समस्याओं में कुछ समस्याएं ऐसी होती है जो वो कभी डिस्कस ही नहीं करती किसी से, कभी-कभी एम्बैरेसमेंट के कारण या कभी-कभी सिर्फ वो उस चीज़ को नैसर्गिक मान लेती हैं, इसलिए वो उसको ये प्रॉब्लम हो सकता है इस रूप में वो देखती ही नहीं है और वो उन चीज़ों के बारे में डिस्कस ही नहीं करती, ना अपने घर वालों से ना कभी अपने डॉक्टर से। यूजुअली इन महिलाओं में यूरिन लीक होना, जैसे अगर बहुत तेज़ी से यूरिन आई हो तो कंट्रोल न कर पाना, बाथरूम तक पहुंचने के पहले ही यूरिनरी लीकेज हो जाना, या ज़ोर से हंसी आ जाए, खांसी आ जाए तो थोड़ी सी यूरिन लीक हो जाना, ये सिम्टम्स होने लगते हैं।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।